गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि जियाओजेन की बॉडी में वो स्पिरिट गर्ल घुस जाती है और याओलिन को अपने बाहों में भर लेती है। अब आगे जहां यह देख याओलिन समझ जाती है कि जियाओजेन तो ऐसा कभी नहीं कर सकता, तभी वो उससे गुस्साते हुए पूछती है कि कौन हो तुम, जिस पर वो स्पिरिट गर्ल घबराते हुए कहती है कि मैं तो जियाओजेन हूँ। पर तभी इतने में ही वहाँ वो स्पिरिट मैनेजर आ जाता है और याओलिन से कहता है कि अब जियाओजेन की बॉडी उस स्पिरिट गर्ल के कब्जे में है। अब यह देख याओलिन को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो कहती है मेरे जियाओजेन के बॉडी से तुम अभी के अभी बाहर निकलो, जिस पर वो स्पिरिट गर्ल कहती है कि नहीं, और जियाओजेन का बॉडी मेरे रहने के लिए एकदम सही है। अब यह सुन याओलिन स्पिरिट मैनेजर से कहती है क्या अभी जो भी हो रहा वो जियाओजेन को याद रह सकता है, जिस पर वो स्पिरिट मैनेजर कहता है कि नहीं, उसे इस बारे में कुछ भी याद नहीं रहेगा। तभी अब याओलिन जियाओजेन के बॉडी से उस स्पिरिट गर्ल को बाहर निकालने के लिए जियाओजेन को जबरदस्ती किस करने लगती है ताकि वो स्पिरिट गर्ल उसके बॉडी को छोड़ बाहर निकल जाए। और अब ऐसा ही होता है, वो स्पिरिट गर्ल जियाओजेन के बॉडी से बाहर निकल जाती है और जोरों जोरों से खांसने लगती है। तभी इधर अब जियाओजेन बेहोश हो गया था, इसलिए याओलिन उसे हॉस्पिटल के वार्ड रूम में पहुंचा देती है, जहां उसे कुछ देर बाद होश आ जाता है और वो कहता है कि मैं अभी यहाँ क्या कर रहा हूँ और मेरे होठों को क्या हो गया। तभी दूसरी तरफ वो स्पिरिट गर्ल एक जगह पर बैठकर रो रही होती है, जहां उससे याओलिन कहती है कि तुम खुद पर कंट्रोल रखो, जिस पर वो स्पिरिट गर्ल कहती है तुमने मेरा फर्स्ट किस छीन लिया, अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ। मैं इतने सालों से हॉस्पिटल में बिल्कुल अकेले रह रही थी, काश मैं एंजॉय करने के लिए बाहर जा सकती, पर जब से मैंने जियो को देखा मेरा सारा अकेलापन दूर हो गया और मुझे उससे प्यार हो गया। इसलिए मैंने सोचा कि किसी और की बॉडी में रहकर मैं अपने जियो से मिल सकती हूँ, उसके साथ कॉलेज भी जा सकती हूँ ताकि मैं उसके पास हमेशा रह सकूँ, पर तुम मेरी फीलिंग्स को नहीं समझ सकती। जिस पर याओलिन कहती है कि बोलो मैं ऐसा क्या करूँ जो तुम यहाँ से जाने के लिए मान जाओगी। तभी वो स्पिरिट गर्ल कहती है कि मैं बस जियो के साथ एक बार डेट पर जाना चाहती हूँ, पर क्या मैं इसके लिए जियाओजेन की बॉडी को यूज कर सकती हूँ। अब यह सुन याओलिन के तो होश उड़ जाते हैं, पर तभी कुछ देर बाद याओलिन अपनी कार में जियाओजेन को भी ये सारी बातें बता देती है, जिसे सुन जियाओजेन काफी चौंक रहा होता है कि उसे जियो के साथ डेट पर जाना होगा।
और क्या स्पिरिट सच में होती है? जिस पर याओलिन कहती है कि हाँ, और तुम्हें चोट लगने से पहले ये सभी स्पिरिट तुम्हें भी दिखाई देती थी। पर यह सब सुन जियाओजिन को काफी अजीब लग रहा होता है कि क्या ऐसा हो सकता है, जिस पर याओलिन काफी ज्यादा सैड हो जाती है। पर तभी जियाओजिन कहता है कि तुम मुझे गलत मत समझना, तुमने मुझे अचानक से ये सब बता दिया इसलिए मुझे काफी अजीब लग रहा है, पर इसका ये मतलब है कि जियो तुम्हारा बॉयफ्रेंड नहीं है। अब यह सुन याओलिन को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि किसने कहा तुमसे कि वो मेरा बॉयफ्रेंड है, जिस पर जियाओजिन बताता है कि मैंने कॉलेज में सभी को ऐसा बोलते हुए सुना था। जिस पर याओलिन कहती है कि जियो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है, बल्कि मैं तो तुमसे प्यार करती हूँ। वो ऐसा कहने ही वाली होती है पर वो चुप हो जाती है। पर तभी अब जियाओजिन याओलिन की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है और कहता है, जैसे तुम मेरी दोस्त होने के नाते मेरी याददाश्त को लाने में मेरी मदद कर रही हो, वैसे ही मैं तुम्हारा दोस्त होने के नाते इसमें तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ। तभी अब रात के टाइम जियो को याओलिन की तरफ से एक मैसेज आता है कि क्या तुम कल फ्री हो, मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। अब याओलिन का यह मैसेज देख जियो काफी ज्यादा खुश हो जाता है और अपने एक डॉग के साथ खुशी के मारे झूमने लगता है। साथ ही वो कल याओलिन के साथ पूरा टाइम बिताने के बारे में सोचने लगता है। तभी अब अगले दिन जियो याओलिन से मिलने के लिए वंडरलैंड पहुंच जाता है। तभी जियो को देख याओलिन उसे हाई कर रही होती है और यह देख जियो भी काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। पर तभी उसकी नजर याओलिन के पीछे जियाओजेन पर पड़ जाती है, जिसे देख जियो का पूरा का पूरा मूड ही खराब हो जाता है और वो गुस्साते हुए कहता है कि याओलिन जियाओजेन तुम्हारे साथ क्या कर रहा है। तभी अब वो लोग एक जगह पर शांति से बैठकर एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, जहां याओलिन स्पिरिट गर्ल की सारी बातें जियो को बता देती है। तभी वो उससे कहती है, दरअसल तुम्हारे सामने जो जियाओजेन बैठा हुआ है उसके अंदर एक स्पिरिट गर्ल है जिसका नाम टीना है, इसलिए प्लीज तुम उसके लास्ट विश पूरी करने में हमारी मदद करो। अब यह सब सुन जियो को तो काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है, क्योंकि वो तो यहाँ याओलिन के साथ पूरा दिन बिताने को आया था। तभी अब वो अपने मन में सोच रहा होता है कि लगता है याओलिन को जो चोट लगी थी उसकी वजह से वो थोड़ी पागल हो गई है, इसलिए ऐसी बातें कर रही है। तभी अब याओलिन कहती है कि मैं जानती हूँ तुम्हारे लिए ये करना काफी मुश्किल है, पर प्लीज इस बार मेरी मदद कर दो। जिस पर जियो कहता है कि तुम्हें प्लीज बोलने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारी बातों पर विश्वास करता हूँ।
और मैं तुम्हारी इसमें मदद करने के लिए भी तैयार हूँ। क्योंकि जियो को याओलिन काफी अच्छी लगती थी, इसलिए वो उसकी सारी बातें काफी आसानी से मान जाता है। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.